इस वीडियो में आपको वार्ट्ट्स ट्रिक के बारे में बताने वाला हूँ दोनों ट्रिक आपको देख कर जानी है ठीक है तो पहली ट्रिक है जैसा कि आप सभी लोगों को पता है आइफोन यूजर के लिए वार्ट्स आप ने एक नया फिचर लॉंच किया है जिसको बोलते है पिक्चर इन पिक्चर तो आप इस फिचर को अपने एंड्रोइड मूबाइल में भी बड़ी असानी से यूज़ कर सकते हो वो कैसे करना है मैं अभी आपको इस वीडियो में बताऊंगा सपोर्ज कीजे मैंने यहाँ पर अपना वाट्स आप ओपन किया और इसमें आप देख सकते हो यहाँ पर मेरे दोस्त ने मुझे एक मेरी वीडियो का लिंक शेर कर रखा है है ना तो यही मैं इसको ओपन करता ह हूँ तो आप सभी लोगों को पता है यह डायक्ट यहाँ पर यूट्यूम में ओपन हो जाएगा जैसे कि आप सभी लोग देख सकते हो है ना लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ यह आपकी यूट्यूब की लाइबरी में ओपन नहीं होगा य इसका नाम है audio pocket उसका link निचे description में मैंने दे रखा है आप इस application को जब open करते हो इस तरह से open हो जाएगी अब आपको जो भी इसमें यह application permission मांगेगी वो सभी permission own कर देनी है और सभी permission own करने के बाद आपको यह application को बंद कर देना है बस और कुछ भी नहीं करना है ठीक है इसके आप वीडियो को share करते हो उपर की side से यहाँ पर दबाएंगे और इस वीडियो को audio pocket वाली application में share करेंगे जैसे कि यह रही audio pocket जैसे यह आप इसको बटन को दबा देंगे यहाँ पर आप देख सकते हो यह video उपर की side चल चुकी है इसके बाद आप बैक आजाएंगे और अप chatting कर रहे थे वो करते रहेंगे ठीक है तो यह बड़े कमाला का feature है आप देख सकते हो ऊपर वीडियो चल रही है और मैं यहाँ पर नीचे अपना chatting कर रहा हूँ है ना इसके बाद आप इस कुछ भी करते रहेंगे अपने वाल में वो वीडियो ऊपर चलते रहेगी तो यह picture in picture mode आप अपने android mobile में भी इस तरह से ला सकते हो यदि आप इस पर यहाँ पर टच करोगे एक बार तो यह जो screen है वो भी बड़ी हो जाएगी दोस्तों अब दोस्तों यहाँ पर आप इसका auto play mode own कर दोगे तो यहाँ पर क्या होगा जब भी आप काम करते रहेंगे अपने mobile में इसके बाद जो वीडियो होगी YouTube के अंदर वो automatic की दूसरी play हो जाएगी तो यह भी कापी अच्छा feature है इसका है ना अब बढ़ते हैं दूसी ट्रिक क्यों दोस्तों दूस्तों दूसी ट्रिक है आप WhatsApp पर किसी से भी बात करते रहें जैसा कि ऊपर आप देख सकते हो मेरा ना आपको एक application download कर लेनी होगी link निचे description में दे रखा जिसका नाम है hide chat name है ना जब आप इस application को open करते हो इस तरह से open हो जाएगी यहाँ पर कुछ इसकी setting करनी होगी जिसमें जाके customize में जाके यहाँ पर आप वो name डाल देंगे जो आपको name चाहिए बार-बार एक ही नाम का ठी देंगे और यह service जो है आपकी own हो जाएगी ठीक है अब इसके बाद यह आप WhatsApp open करोगे जैसे कि मैंने यहाँ पर WhatsApp open कर दिया अब यहाँ पर आप देख सकते हो एक green button आ रहा है ठीक है तो आपको क्या करना है chatting करते समय इस green button को एक बाद देंगे आप जैसे आप इस green button को दब जाएर आप जो है किसी को नहीं दिखाना चाहते हैं मैं किस्टे chatting कर रहाऊ उसका नाम और फोटो नहीं दिखाना चाहते नगे इस में इसका नाम आएगा नहीं किसी का फोटो आएगा जो आप share करते हो आएक ठीक है तो दोस्तों इस दो ट्रित्तिया सा करतों आपको चलिए को लाइक करना सो नमस्कार दोस्तों आपका दिन सुबहूँ